मध्य प्रदेश में होने वाले लोकसभा चुनाव के पहले चरण की सबसे हॉट सीट chhindwara में प्रचार के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी यहां पहुंचे। अमित शाह यहां रोड शो भी करेंगे। इसके बाद वे chhindwara में ही नाइट स्टे करेंगे। अब तक सबसे ज्यादा भाजपा के वरिष्ठ नेताओं ने chhindwara लोकसभा सीट में प्रचार की कमान संभाली है, तो वहीं अकेले पड़ चुके कमलनाथ भी मैदान में डटे हुए हैं। नाक का सवाल बन चुकी chhindwara लोकसभा सीट को जीतने के लिए भाजपा पूरा जोर लगा रही है। chhindwara लोकसभा में अगर प्रचार करने वाले नेताओं की बात करें तो बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, मध्य प्रदेश के कैबिनेट मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल, राज्यसभा सांसद कविता पाटीदार, मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव यहां प्रचार कर चुके हैं।
हाँ बिल्कुल आए थे, जीतू पटवारी सही कह रहे हैं, पहले भी आए थे, खुल्लम खुल्ला आए थे और एक सीट पर जीता के गए थे। अब फिर आ रहे हैं आज chhindwara, फिर उनतीस की उनतीस सीट जीता के जाएंगे माननीय अमित शाह जी। अमित शाह जी का मध्य प्रदेश की धरती पर आगमन हमेशा मध्य प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी के लिए शुभ रहा है, शुभंकर रहा है। आज वो रोड शो करेंगे, रोड शो के बाद में कार्यकर्ताओं के साथ मीटिंग करेंगे, प्रमुख नेताओं के साथ मंत्रणा करेंगे और निश्चित तौर पर विजय का मंत्र देके जाएंगे, नई ऊर्जा और नई प्रेरणा देके जाएंगे। chhindwara छिन्न छिन्न हो गया है। कमलनाथ जी का गढ़ कहते थे, पर अब वहां सब गड़बड़ है। कमलनाथ जी गड़बड़ करके 45 साल से वहां की जनता को छल छिद्र से बेवकूफ बनाते रहे और चुनाव जीतते रहे। वहां की जनता के साथ में धोखा करते रहे, उनको मुगालता देते रहे, उनके बीच में जाकर चुनाव के समय पे लोक लुभावनी बातें करके चुनाव जीतते रहे और बाद में गायब होते रहे। जनता जो है छह छह महीने तक अपने नेता के दर्शन वहां पे chhindwara की नहीं कर पाती थी। अब कमलनाथ जी के सुपुत्र नकुलनाथ जी के सामने वहीं के chhindwara के स्थानीय निवासी chhindwara के लाल बंटी साहू चुनाव लड़ रहे हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से और वो चुनाव जीतेंगे। कमलनाथ जी का ये जो गड़बड़ है, ये गड़बड़ घोटाला अब नहीं चलने वाला, क्योंकि चुनाव आयोग भी सख्त है और आपका ये मीडिया का कैमरा भी वहां लगा हुआ है हर मतदान केंद्र पे।